वो स्कूल नहीं मच्ची बजार है, जहाँ पर भी देखो, अर जगे कच्रा फैला हुआ है, छोर इतना कि दोनों कान सुन हो जाते हैं, जाती के नाम पर गुरूप बना कर सारे बच्चे एक दूसरे से मारफीट किया करते हैं, वहाँ के सारे टीचर्स अपनी अपनी मनमानी क जैसे उनका घर हो, वैसा तो सरकारी स्कूलों की यही हालत होती है, और ये सरकारी स्कूल तो सबका बाफ बना बैठना है, स्कूल इसलिए बनाए जाते हैं कि बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, इस स्कूल की ये खासियत है कि अगर इसमें आप पढ़ेंगे तो आपको दुनिया भर की बुरी आत्ते आ जाएंगी, इस शहर का नाम पुधूर है, और ये पत्थरों के युक के जैसा है स्कूल है, वो देखिये, ये वही जगा है जिसकी मैं अभी तारीफ कर रहा था, इतना कहने के बाद भी अड्मिशन यहीं करवाएंगी, जाहिए जाहिए, कि अच्के जमाने में किसी को भी मुद कि सला नहीं देनी चाहिए, मेरे खाते में लग देना इन बच्छों को पढ़ा की भी क्या काई आज ते लिप्स-टिक तो बहुत बख रही है पकड़ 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 पशकर पटापा उख रेगी अरे शोर मत मचाओ जो बिना शोर मचाए खेलो इसकी देशा है बाहर में इसकी ने क्या हुरा है अच्छा इनका नाम याद रखना ठीक है तुमसे बाद में पूछूँगी वो विदेशी थे वो हमारे देश को लूटने आये थे ये बात तुम लोगों को अच्छी तरह सी याद रखनी होगी येस टीचर वेरी गुड़ अब बताओ क्या नाम था उनका अब हम लोग साल याद करने की कोशिश करेंगे वेर काम कैसे चल रहा है काम धंदर अच्छा चल रहा है मेरा रजिस्टर पर साइन करने आया था अभी दुकान पर कोई नहीं है इस्ते चलता हूँ ठीक है जाओ एक्सक्यूज मी सुभा की प्रेयर नहीं होती क्या काम है तुम लगों को एडमिशन करवाना है तो वेट करो जब वाइस प्रिंसिपल आएंगे तो उनसर रसीद ले लेना उसके बाद ही अप्लिकेशन फॉर्म दूंगी लगता है यहां प्रिंसिपल ही नहीं है हाँ नहीं है कोई प्रिंसिपल जाओ मेरे सर पे मत खड़े रहो वाइस प्रिंसिपल मुझ पर चलाएंगे बाहर चलिए सुकुन से रंगोली भी नहीं बनाने देते है यहां नमस्ते सार जाके तोनों गर का एलेक्षिटिक पर जमागरवा दें जी सर मीना मुश्कराद दे आप खड़े मेरा मुझ क्या देख रही है रास्ते साथिया इंस्टेक्शन कर रही है क्या पाली फुकड़ का गुड मॉर्निंग सर हुँ है सुनो यही हरीज जी है आकर बात कर लो इस बच्ची का एड्मिशन करवाना है महीना वर हो गया स्कूल शुरू हो के और तुम हाँ भार ही हो कौन से स्टांडर्ड में सिक्स्थ धाई हजार किस बात के सरकारी स्कूल की फीज तो 230 रुपए है प्राइवेट स्कूल में जाएंगी ना तो पूरे एक लाग रुपए देने पड़ेंगे एक महीने बाद आई है तो यह अमाउंट ज्यादा नहीं है इनकी एड्मिशन करानी है तो यह रकम देनी पड़ेग नहीं तो जाइए यहां से तुम इस कुरसी पर बैठने के लायक नहीं तुम्हें टीचर किसने बनाया है क्या बात करें तुम्हेरी बेजती कर रही है बेजती की तो घुस्सा आ गया ना ढंग से बात करो वरना मुझे भी घुस्सा आता है तो तुझे भी घुस्सा आता है आप गुश्सा आता है तो इसका एड्मिशन किसी और स्कूल में कर वादे अगर कोई रेक्मेंड करेगा भी ना तो मैं इसका एड्मिशन रोग दूंगा अब निकल यहां से पता नहीं कहां कहां से चले आते हैं यही प्रेंचिपल है मैं गीता रानी हूँ, आज से स्कूल की नई प्रिंसिपल, नौ बची से पहले स्कूल पहुचना होगा, नौ पाच को स्कूल गेट बंद होचाएगा, दिवार भांद कर कोई नहीं आएगा, स्कूल में यूनिफॉर्म पहना बहुत जरूरी है, बेल बचने के बाद, अगर कोई भी टीचर क्लास में नहीं पहुचा तो उसे मेरी तरफ से नोटिस मिल जाएगा, ममता, तीन नोटिस मिलने के बाद, उसे सस्पेंट किया जाएगा, जो टीचर रजिस्टर में साइन करने के बाद, क्लास में नहीं चाहेंगे, उनके खिलाफ पुलिस कंप्लीन होगी, सस्पेंशन में रेकमेंट करोगी, लगता है आप तो काम करना पड़ेगा, ए पीटी, हाँ, स्कूल स्कूल जैसा होना चाहिए, टीचर स्टूडन्स के लिए हैं, अपनी क्लास में जाओ, मैडम, सभी टीचर्ज को इंट्रोडक्शन के लिए यहां बुलाओं क्या, कितना ट्राइम जाएगा, एक घंटा लगेगा मैडम, तो फिर उस दोरान क्लास में कौन रहेगा, जरूरत पढ़ने पर मैं डीटेल्स मंगवा लोगी, सबसे कहो अपनी क्लास में जाए, हाँ, मैडम, ममता, जी मैडम, यह क्लास में क्यू नहीं गए, मैडम, अभी तक इनका शेडियूल नहीं बनाया, इनका शेडियूल बना कर इनके हाथ में थमा दो, और इनसे कहो कि टाइम पर क्लास शुरू करे, ओफिस में इस तरह बैठने की कोई ज़रूरत नहीं है, ओके मैडम गुड मॉर्णिंग मैडम यह किसलिए है? आपकी परमीशन के बिना कोई अंदर ना आ सके इसलिए मंदिर के अंदर जाने के लिए किसी की परमीशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहाँ कोई भी आ जा सकता है हटा दो उसे ओके मैडम अरे बापरे, यहां के हालत बहुत बुरी है, यह यहां कैसे बैठेगी? साप करवा देता हूँ मैडम, अभी सफ़ाई वाले को बुलाता हूँ इनका अडमिशन कर दिया मैडम, प्लीज टैंड कर दीजे इसे रोज स्कूल भीज़ना ओके मैडम चाओ बिटा चल क्या बात है? सॉरी मैडम, पता नहीं था, आप प्रिंसिपल है ये सब तो पढ़ने में बिजी हैं मैं कुछ खा लेता हूँ लेकिन किसी को कुछ पता नहीं चलना चाहिए पता चला तो सारे चीन कर खा जाएंगे भुखड गएंगे वोइस प्रिंस पासर आख है अधर अधर आईये सर अंधर आईये अरे हटो ना तुम को कहना पड़ेगा क्या सर हमने बेंच की मरम्मत करवा दिया पहले बहुत सारे कीले थी अब आपको चुभे की नहीं सर किसी की आह नहीं रिख ली ये अपने आपको महरानी समझती है क्या और हम सबको उसके खरीते हुए गुलाम पकड़ा गया अखरोट खा रहा हूं सर मुझे दूठोड इसे निकाल कर दूँ ए मैं फाल तू चीज नहीं कहता है अब तुझे क्या मत आएगा फाल तू आदमी ममता को देखो उसके हां में हां मिलाने लग गई क्लास की जाओ उखरे हो अंदर जाना यह प्रिंस्पल है वासरू में जाओ सरकारी स्कूल में पढ़ड़ा हूं क्योंकि टेंशन नहीं चाहिए मेरे बाप को जानती है ना इसे कहो के कल अपने बाप को लेकर स्कूल आए ठीक है मैडम यह सिगरेट लेओ और यहां से निकल आईये मैडम आप यहां की ने प्रिंसिपल है क्या तुम स्कूल के पांसो मिटर की दूरी के आसपा सिगरेट और गुटका नहीं बेच सकते जल्दी से इस दुकान को हटा दो आप अपने बच्चों को समझाईये मुझे पता दुकान कहां खोल ली है अरे मैडम आपने गरत आजमी से बंगा लेगे है क्या मैडम सिगरेट पीड़ी नहीं पेचूंगा गौँ चला जाओंगा एए एसनना क्या बाटे नहीं तीजा ने दुकान वाले का आथ मोर दिया और दूसरे हाँ से घुमा के घुछा दिया फिर उसके बाद पैर से एक गिक मारा तो दुकान वाला उड़के दूर जाके गिरा तुने देखा क्या हाँ मैंने देखा अपनी आँकों से बाप री अब तुम्झे लड़कियों से बात करना बंद करना पड़ेगा अच्छा किया इसने मुझे बता के यह बहुत चलाख है ना मिलकल सही मैं भी आजाओ बैठो ना शेयर करो नहीं दोगे आप हमारा तबर लेगी थोड़ा मेरा भी यह फिशकरी अच्छी है कौन लाया मेरी टिफिंस है टीचर अपनी मां से कहना कि बहुत अच्छा बनाया यह अपना नाम बता होथ है मैंशी थ अपना नाम बता हो यह लेकिन धियान रहे कि हमारी दोस्ती ज्यादा ना हो कि खाना खब अरे टीचर आ गई अरे भाग अरे भाग नहीं तो पहुत मारेगी अरे संबल के क्यों भाग रहे थे अब उठो आराम से अरे ये बुरी नहीं अच्छी है और सुन्दर भी है मुझे देखकर भागे क्यों मैं क्या तुम्हें चुड़ैल जैसे दिखती हूं अगर कुछ गलत नहीं किया तो कभी भी किसी से मड़ डर ना समझ गये ना कौन से क्लास में हो सेकंड क्लास हूं नाम क्या है शाम शाम हूं जो किस्तम है मुझे तुम्हारे इस प्यार की टिकी तुम मेरी रिंदगी की परी हो मेरी अगरी द्रेट जीए क्रुम्हार्ण सेज़ में अगरी तुम्हार्ण 1620 पुम्हार्ण 1620-25 कि समस्क्राण पतलते हैं, पेपर की न्यूस देखकर लगता है, पिछले दिन की ही जेरॉक्स कॉफी है, कॉफी मांगने के बाद कहां गायब हो गए थे, मैं बाहर गया था केबल और न्यूस पेपर वाले का नमबर लेने के लिए, तुम बताओ, आज स्कूल कैसा रहा, अच्छा रहा, ले मैं बात करने में तुम्हें कोई भी अरा नहीं सकता, कॉफी टेबल पर है, मैं पी लूँगा बेटा, बच्ची का अटमिशन हो गया न, तो फिर आपको स्कूल जाने के क्या ज़रूरत है, मैंने वहाँ नहीं नौकरी जोइन किया, क्या कहा, ऐसे स्कूल में नौकरी, क्या आपको क्या लगता है मैडम, ये स्कूल में बच्चों को पढ़ाने आते हैं, ये टीचर खाली स्कूल में अपनी तंखा और घूस लेने के लिए आते हैं मैडम, अगर सरकार उनकी सेलरी आधी करते तो बहुत सारे टीचर भाग जाएंगे, वैसे भी ये टीचर लोग कौन सारे पढ़ाने के लिए आते हैं क्या सोच रही है मैडम मैडम अगर आप चाहिए तो मैं रोज आपको ड्रॉब और पीक अप कर सकता हूं का ये लोग अपने पैस जी जी नवस्ता है ये जी नवस्ता है